साथियों नमस्कार, वीडियो में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों कि न्यू अपडेट के बाद youtag सर्विस एप्लीकेशन में एक ऑप्शन आया है Ticket Generate का, और Ticket Generate करके आप अपने Problem का सॉल्यूशन कैसे करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेके चलूँगा youtag सर्विस एप्लीकेशन पे। ये, ये रहा youtag सर्विस एप्लीकेशन, यहाँ पर हम क्लिक करते हैं। जैसे आप क्लिक करोगे दोस्तों तो नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा आपको मोर का। मोर वाले ऑप्शन पे आपको जाना है। जैसे दोस्तों नीचे में देखिए ये है मोर, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। कहाँ पर? ये जो मोर का ऑप्शन दिया है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे मोर पर आप क्लिक करोगे तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं। ये जो ऑप्शन है दोस्तों क्या टिकट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। टिकट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऑप्शन हैं, रिचार्ज का ऑप्शन है, bill payment, add money, withdrawal, other. अब आपका रिचार्ज का Problem है तो आपको रिचार्ज पे क्लिक करना है। ये नहीं कि आपका एड मनी Problem है और आप रिचार्ज पे क्लिक कर रहे हो, ध्यान रखना यहाँ पे मिस्टेक मत करना। आपका रिचार्ज का Problem है तो रिचार्ज पे क्लिक करिए, बिल पेमेंट Problem है तो बिल पेमेंट पे क्लिक करिए, एड मनी Problem है तो एड मनी पे क्लिक करिए, विड्रॉल Problem है तो विड्रॉल पे क्लिक करिए। जैसे मेरा Problem है दोस्तों एड मनी को लेकर के, तो ये मैं एड मनी पे क्लिक कर देता हूँ। एड मनी पे मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए एड मनी पे क्लिक कर दिया। इसके बाद यहाँ पर देखिए मेरा नाम, मेरा मोबाइल नंबर और मेरा ईमेल आईडी ऑलरेडी यहाँ पे डला हुआ है। अब हम क्लिक करते हैं कहाँ पे, मैसेज पे। तो मैसेज पे आपको क्या टाइप करना है, यहाँ पे लिखना है डियर सर, आपका आईडी नंबर, आईडी नंबर आपको डालना है यहाँ पे, ये आईडी नंबर अपने डाल दिए, और यहाँ पे लिखना है add money Problem, add money issue please check. इसके बाद जो आपने एड मनी किए थे फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम से, जिस भी यूपीआई से आपने एड मनी किए थे, उसका दोस्तों आपका पेमेंट का स्क्रीनशॉट आपको पहले से गैलरी पे लेके रखना है। जैसे कि दोस्तों मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ फ़ोनपे में। फ़ोनपे में मैं गया और कंपनी को मैं पेमेंट किया था, तो वो कहाँ पे दिखेगा, ये जो ऑप्शन है क्या हिस्ट्री, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। हिस्ट्री पे आपको क्लिक करना है। जैसे हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो पेमेंट आपने किया है वो पेमेंट आपको मिल जाएगा। ये देखिए दोस्तों ये रहा वो पेमेंट, इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ मैं।
और इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ये स्क्रीनशॉट ले लिया, अब ये गैलरी में सेव हो गया। अब आपको कहाँ पे जाना है, पुनः youtag सर्विस एप्लीकेशन पे जाना है। देखिए, और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, कहाँ पे, यहाँ पर क्लिक करते हैं अपन। देखिए गैलरी का ऑप्शन आ गया और ये स्क्रीनशॉट में ले लिया। अब मैं कर देता हूँ क्या, सबमिट। क्या ये जो ऑप्शन दिया है क्या दोस्तों, सबमिट, ये सबमिट में क्लिक कर दिया। ये देखिए दोस्तों आपके सामने में क्या लिख कर आया है, सक्सेस लिख कर आया। अब यहाँ पे मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। अब कुछ लोगों का सवाल है कि सर हम कैसे चेक करें कि हमारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ। तो नो डाउट दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो ऑप्शन दिया है क्या, टिकट लिस्ट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। टिकट लिस्ट पे क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे दोस्तों तो देखिए जो आपने Ticket Generate किया है यहाँ पर आ चुका है। अभी क्या दिख रहा है, पेंडिंग दिख रहा है। क्या दिख रहा है, पेंडिंग दिख रहा है। ये थोड़ी देर के बाद में दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट का ऑप्शन आएगा और नीचे में सॉल्यूशन लिख करके आएगा। हाँ, ध्यान रखना दोस्तों, एडमनी प्रॉब्लम आपका तभी सॉल्यूशन होगा जब आप कंपनी को रिक्वेस्ट सेंड करोगे। जब तक आप कमांड सेंड नहीं करोगे, कमांड नहीं डालोगे दोस्तों, यानी अपना यूपीआई और जो यूटीआर नंबर आप डालोगे नहीं दोस्तों, पेमेंट के स्क्रीनशॉट आप youtag सर्विस एप्लीकेशन से नहीं डालोगे, तब तक दोस्तों सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला है। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको अपना add money issue, add money problem आपको ठीक करवाना है। अब दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, ये direct youtag service, service application के अंदर में टिकट का ऑप्शन आ चुका है, वहीं से आप अपना प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करवा सकते हैं।
तो दोस्तों हम लोग सीधा youtag सर्विस एप्लीकेशन पे जाते हैं और देखते हैं कि जो प्रॉब्लम के लिए हमने Ticket Generate किए थे वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ। तो सबसे पहले आपको सर्विस एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपको जाना है कहाँ पर, मोर वाले ऑप्शन पे जाकर क्लिक करना है। जैसे ही मोर पे जाकर क्लिक करोगे, यहाँ पर एक ऑप्शन है दोस्तों क्या, टिकट लिस्ट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है टिकट लिस्ट पे। टिकट लिस्ट पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर जब भी पेंडिंग दिख रहा था, लेकिन अभी क्या लिख करके आ रहा है, कंप्लीट, यानी कि सॉल्यूशन हो चुका है। यहाँ पे सॉल्यूशन में लिखा हुआ है, सॉल्यूशन में लिखा हुआ दोस्तों सर ऑलरेडी एडेड। तो इसका मतलब है दोस्तों कि अब प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करवाना बहुत आसान हो चुका है। youtag से आप डायरेक्टली Ticket Generate कर सकते हैं और अपने प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करवा सकते हैं। इस प्रकार से आपको सॉल्यूशन करवाना है। बाकी ये वीडियो आपको अच्छा लगे दोस्तों तो आप ज़रूर शेयर कर देना, लाइक कर देना। Thank you so much.